Cost accounting में हम फर्स्ट यूनिट पढ़ रहे हैं material cost accounting का, जिसमें हम बिजनेस के बारे में पढ़ेंगे। बिजनेस में सामान खरीदा भी जाता है और फिर उसे बेचा भी जाता है। सामान खरीदने के बाद उसे हम एक गोडाउन में रखते हैं, क्योंकि हम अलग अलग टाइम पे और अलग अलग जगह से सामान खरीदते हैं, इसलिए वो हमें अलग अलग रेट पे मिलता है। हो सकता है अप्रैल में जो हमने सामान खरीदा वो बीस रुपये का था और मई में वही सामान का रेट तीस हो गया, अगस्त में वो चालीस हो गया, नवंबर में पचास हो गया। यानी कि महंगाई के बढ़ने के साथ रेट बढ़ते जाता है और अगर महंगाई कम हो रहा है तो हो सकता है वो हमें पंद्रह रुपये में, बीस रुपये में, इस तरीके से वो कभी कम तो कभी ज़्यादा हमें मिलता है। अब हर रेट का जो सामान है वो एक ही गोडाउन में रखा होता है, तो फिर हमारे सामने ये प्रश्न रहता है कि हम सबसे पहले कौन सा सामान बेचने के लिए निकालें और फिर हमें ये कैसे पता चलेगा कि गोडाउन में कितने सारे सामान हैं और उनका रेट क्या क्या है। तो ये सब मैनेज करने के लिए हम बनाते हैं Store Ledger Account में हम पूरा डाटा अपना रखते हैं कि हमारे पास कितना सामान है और वो सामान का रेट क्या है, कौन कौन से रेट वाले सामान अभी हमारे पास अवेलेबल हैं। और इसके बाद जब अपन को सोल्ड करना रहता है कोई चीज़, तो फिर हम ये डिसाइड करते हैं कि हम किस रेट पे उस सामान को बेचेंगे। तो इसके लिए कुछ मेथड हम यूज़ करते हैं, अलग-अलग बिजनेस में अलग-अलग तरीके का मेथड लोग अपने हिसाब से यूज़ करते हैं। तो इसमें इंपॉर्टेंट मेथड जैसे हमारे क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं वो हैं first in first out method यानी कि FIFO, last in first out method यानी कि LIFO, और हाईएस्ट इन फर्स्ट आउट यानी कि हिफो, और फिर एवरेज मेथड जिसमें दो आते हैं, सिंपल एवरेज प्राइस मेथड और वेटेड एवरेज प्राइस मेथड। ये सारे जो मेथड हैं वो इंपॉर्टेंट है। First in first out method में जो सामान पहले आया है उसी रेट का सामान सबसे पहले हम सोल्ड करते हैं। लास्ट इन फर्स्ट आउट में जितना भी सामान हमारे पास अभी अवेलेबल है उसमें से सबसे लास्ट में जो सामान हमने ख़रीदा था उसको हम सबसे पहले सोल्ड करते हैं। Highest in first out method में जितना भी सामान हमारे पास अवेलेबल है उनके रेट्स में जो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट होगा उसको हम सबसे पहले सेल करते हैं। एवरेज मेथड आता है इसमें, सिंपल एवरेज मेथड और वेटेड एवरेज प्राइस मेथड, ये हम जब क्वेश्चन बनाएंगे तब उसको समझेंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारे मेथड हैं जिसमें स्टैंडर्ड प्राइस मेथड होता है, रिप्लेसमेंट कॉस्ट मेथड होता है जिसमें वो अमाउंट दिया रहता है हमको कौन से रेट से कैलकुलेशन करना है। इस तरीके से हमारे पास कितना अभी गुड्स अवेलेबल है और हमने कितना गुड इशू कर दिया उसका कैलकुलेशन हम Store Ledger Account में रखते हैं। First in first out method में सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है question number four, from the following particular prepare a store ledger account for the month of January 2016 showing the material issue price on first in first out method. इसमें रिसिप्ट अमाउंट दिया है यानी कि जो हमने मटेरियल खरीदा है वो और सोल्ड किया है उसको इशू के कॉलम में दिया हुआ है। तो एक जनवरी को हमने 300 केजी का मटेरियल खरीदा आठ रुपये पचास पैसा में और दो जनवरी को बेच दिया सौ के जी। तो सौ के जी का रेट अपन कैलकुलेट करेंगे आठ रुपये पचास पैसा के हिसाब से। दस जनवरी को ख़रीदा है चार सौ के जी आठ रुपये में और ग्यारह जनवरी को बेच दिया पाँच सौ के जी। तो जो फर्स्ट आया है वही जाएगा। तो हमारे पास अभी तीन सौ में से हमने सौ ही के जी बस बेचे हैं, बाकी दो सौ तो बचे थे, तो हम आठ रुपये पचास पैसे का ही यहाँ पे यूज़ करेंगे। फिर पंद्रह जनवरी को हमने ख़रीदा पाँच सौ के जी छः रुपये में और अट्ठारह जनवरी को बेच दिया है चार सौ के जी। अट्ठाईस जनवरी को ख़रीदा चार सौ के जी पाँच रुपये पचास पैसा में और अट्ठाईस जनवरी को ही हम बेच रहे हैं तीन सौ के जी। तो इसका कैलकुलेशन होगा। Store ledger account first in first out basis पे फॉर ईयर जनवरी 2016 इसमें हम चार कॉलम बनाते हैं Store Ledger Account में, एक डेट का, एक रिसिप्ट का, एक इशू का और एक बैलेंस का। रिसिप्ट में भी तीन कॉलम बनते हैं, क्वांटिटी का कॉलम, रेट का कॉलम और अमाउंट का। वैसे ही सेम इशू में भी बनता है क्वांटिटी, रेट और अमाउंट का, और बैलेंस में दो कॉलम बस बनते हैं क्वांटिटी और अमाउंट का। क्वेश्चन में दिया था कि द-, अ, 2010 में एक जनवरी को हमने परचेस किया है 300 केजी का गुड आठ रुपये पचास पैसे के हिसाब से, दोनों को इंटू करेंगे तो आ जाएगा 2250। तो क्योंकि हमने उस दिन तो कुछ भी नहीं बेचा है तो वो डायरेक्ट हम बैलेंस अमाउंट में लिख देंगे, क्वांटिटी में 300 और अमाउंट में 2250। अब 2 जनवरी को हमने बेचा है तो हम रिसिप्ट कॉलम को पूरा खाली छोड़ देंगे, और क्योंकि हम बेचे हैं बस तो 100 केजी बेचे हैं तो वो क्वांटिटी में अपन 100 लिखेंगे, और हमारे पास अभी सिर्फ ये आठ रुपये पचास पैसा का ही गुड अवेलेबल है तो हम वही रेट यूज़ करेंगे, दोनों को इंटू करेंगे तो आ जाएगा 850। अब क्योंकि हमारे पास 300 केजी था जिसमें से 100 हमने बेच दिया तो हमारे पास अब कितना मटेरियल बचा, 200 केजी का। और जब अपन 2250 में से 850 माइनस कर देंगे तो यहाँ पे बचेगा 1700 रुपये। 10 जनवरी को हमने परचेस किया 400 केजी का गुड आठ रुपये के हिसाब से, तो 400 इंटू आठ करेंगे तो आ जाएगा 3200। उसके बाद अब हम देखेंगे कि हमारे पास पहले से ही 200 केजी गुड्स तो था जिसका रेट कितना था 1700 रुपये, तो 200 और 1700 को अपन पहले से लिख देंगे। अब हमने 400 केजी और ख़रीद लिया तो उसका भी हम अलग से लिखेंगे 400 केजी, और वो टोटल रुपए उसका कितना था 3200, तो उसको भी हम लिखेंगे। अब 11 जनवरी को हमने गुड बेचा है तो रिसिप्ट अमाउंट को फिर से हम अपन पूरा डैश छोड़ देंगे। अब अपन बेच रहे हैं तो क्योंकि हमारा first in first out method है और हम यहाँ पे 500 केजी बेच रहे हैं तो जो पहले आया है वो पहले बिकेगा, तो 200 केजी का मटेरियल तो पहले से अवेलेबल है हमारे पास, इसलिए हम 200 को पूरा पूरा इशू कर देंगे। 200 ये कितने का रेट का था तो आठ रुपये पचास पैसे का था, इसलिए हम रेट आठ रुपये पचास पैसे के हिसाब से यूज़ करेंगे और इसका अमाउंट कितना था 1700। अब हमारे, हमें 500 केजी इशू करना था लेकिन अभी तो हमारे पास सिर्फ दो ही हुआ। अब हमको कितना इशू और करना है तो 300 केजी और इशू करना है, तो 300 इंटू क्योंकि इसका रेट था आठ रुपये तो आ जाएगा 2400। अब 400 केजी था हमारे पास जिसमें से हमने 300 बेच दिया तो हमारे पास बैलेंस कितना बचा 100 केजी, तो 100 इंटू जब अपन 8 करेंगे तो आ जाएगा 800। 15 तारीख को हमने फिर से मटेरियल खरीदा 500 केजी का छः रुपये के हिसाब से, इंटू करेंगे दोनों का तो आ जाएगा 3000। अब यहाँ पे हमारे पास 100 केजी तो पहले से ही था तो हम ये 100 केजी और इंटू एट करके 800 पहले से लिखेंगे। अब आठ, 500 वाला भी आ गया तो उसको भी हम लिख लेंगे 500 और अमाउंट में लिख लेंगे 300।
इसके बाद 18 तारीख को हमने सोल्ड किया है तो रिसिप्ट में पूरा अपन छोड़ देंगे, डायरेक्ट इधर आएंगे। 400 केजी अपन को इशू करना है, तो सबसे पहले जो आया है, क्योंकि ये फर्स्ट इन फर्स्ट आउट चल रहा है, तो फर्स्ट में कौन सा मटेरियल अपन के पास है, सौ रुपये वाला, सौ के जी वाला, तो सौ के जी इशू करेंगे आठ रुपये के हिसाब से तो आठ सौ आएगा। और बाकी अब अब कितना बचा, चार सौ में से सौ अपन माइनस कर देंगे तो तीन सौ के जी और अपन को इशू करना है, तो अब अपन ये पाँच सौ वाले में से इशू करेंगे तीन सौ, और इसका रेट छः था इसलिए छः से इंटू करेंगे तो आ जाएगा अट्ठारह सौ। पाँच सौ में से तीन सौ अपन माइनस कर देंगे तो यहाँ पे अपन के पास बैलेंस बच जाएगा दो सौ, इंटू अपन करेंगे छः क्योंकि इसका रेट छः था तो आ जाएगा बारह सौ रुपये। अब अट्ठाईस तारीख को हमने फिर से परचेस किया चार सौ के जी, जिसका रेट था पाँच रुपये पचास पैसा, दोनों को इंटू करेंगे तो आ जाएगा दो हज़ार दो सौ। अब सोल्ड में तो कुछ भी नहीं था तो उसको अपन डैश छोड़ देंगे। अब यहाँ पे बैलेंस हमारे पास पहले सा था दो सौ के जी का और उसका रेट था बारह सौ, तो इसको फिर से लिख लेंगे। और अभी जो हमने न्यू परचेस किया चार सौ रुपये का, उसको भी अपन फिर से लिख लेंगे। यहाँ पे के जी में चार सौ और इसका अमाउंट था दो हज़ार दो सौ, तो उसको लिख लेंगे। अब हमको इशू करना है तीन सौ के जी का अट्ठाईस तारीख को ही, तो दो सौ तो अपन के पास जो पहले है, क्योंकि ये first in first out method चल रहा है इसलिए दो सौ को अपन पहले ही इशू कर देंगे। छः रुपये के रेट से था ये, तो छः रुपये का रेट लगा के बारह सौ हो जाएगा। अब अपन को सिर्फ एक सौ के जी और इशू करना है, तो यहाँ पे हम चार सौ वाले क्वान्टिटी में से एक सौ इशू कर देंगे। तो इसका क्योंकि रेट था पाँच रुपये पचास पैसा, तो वही रेट से अपन कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा दोनों को इंटू करने पे पाँच पाँच सौ पचास रुपये। अब हमारे पास चार सौ क्वांटिटी था, ये वाला तो पूरा ख़त्म हो गया। अब ये चार सौ क्वांटिटी था जिसमें से सौ इशू कर दिए, तो यहाँ पे बैलेंस कितना बचा तीन सौ, और तीन सौ और इसका रेट था पाँच रुपये पचास पैसा, इंटू करेंगे तो आ जाएगा सोलह सौ पचास। ये हमारा क्लोजिंग स्टॉक होगा।